Hello everyone, welcome to Mickey Pro channel. So guys, तो आज जो हमारी वीडियो का जो टॉपिक है वो बेसिकली क्या है, वो है हमारे पास configuration of virtual LAN. Okay, तो लैन आपको पता होना चाहिए, लोकल एरिया नेटवर्क के लिए हम लैन का वर्ड यूज़ करते हैं, जो बेसिकली स्मॉल एरिया पे आ, हम इसको आ, क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। तो बेसिक जो हमारे पास जो वीडियो का जो बेसिक ऑब्जेक्टिव वो ये है कि आपको अंडरस्टैंडिंग में करवा सकूँ कि बेसिक जो फ़र्क क्या है कि हम किस तरह एक ही लैन में हम वर्चुअल हम उसको क्या कहते हैं बनाते हैं, कॉन्फ़िगरेशन वर्चुअल करते हैं। अब अगर सपोज़ जैसा कि आपको पता है कि एक सपोज़ यूनिवर्सिटी का क्या है नेटवर्क है, अगर आपको ये नज़र आ रहा हो कि एक यूनिवर्सिटी का ये नेटवर्क है, जैसे कि आप क्या करते थे, सपोज़ एक राउटर होता था और राउटर से जो हम स्विचेस या हम जितने भी बात करें पीसी या एंड डिवाइसेस, वो एक नेटवर्क होता था। अब कुछ सिनेरियो कुछ इस तरह का है कि आपने कुछ इस तरह का सिनेरियो बनाना है या इस तरह की कुछ कॉन्फ़िगरेशन करनी है कि एक यूनिवर्सिटी है उसके फोर डिपार्टमेंट है। सपोज़ एक सी एस, एक कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स का डिपार्टमेंट है, एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के डिपार्टमेंट है, एक बायो का डिपार्टमेंट है, एक सिविल इंजीनियर्स का डिपार्टमेंट है। ओके, अब यूनिवर्सिटी में कुछ इस तरह करना है कि जो भी आ, मैं अगर बात करूँ, जैसे मैं अगर यहाँ पर एग्जांपल बात करता हूँ कि कोई भी सी एस डिपार्टमेंट का कोई भी मैसेज एस सी वालों की तरफ ना जाए, ओके, एंड एस सी वालों की तरफ ना जाए। इसी तरह मैं अगर बात करता हूँ यहाँ पर, ओके, तो मैं अगर यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कोई भी अगर मैसेज है सी एस वालों का सिविल की तरफ ना जाए, ओके, तो इसकी तरफ ना जाए। क्या हो कि सिर्फ ग्रुप वाला मैसेज वो ग्रुप में ही जाए। अगर सपोज सी एस के कुछ कंप्यूटर हैं या पीसी हैं या लैपटॉप हैं, उन सब के मैसेज क्या करें कि सी एस वालों की तरफ ही जाएं, बाहर लीक ना हो। क्योंकि आपको पता है कि इसमें जब हम लैन मैसेज की बात करते हैं, जब हम एक मैसेज सेंड करते हैं वो ब्रॉडकास्ट मैसेज सेंड करवाता है, सब की तरफ मैसेज सेंड करता है। हमारा बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारा बेसिक ऑब्जेक्टिव कुछ ऐसा है कि आपने जो मैसेज सेंड करना है, जो भी आपने जो मैसेज सेंड करना है वो उसी की तरफ जाए जो हमने सेलेक्ट किए हुए हैं। सपोज़ कि मेरा सी एस डिपार्टमेंट है और अब मैंने क्या किया हुआ है कि मैंने सी एस डिपार्टमेंट वाले जितने भी पीसी हैं उनको सेलेक्ट किया हुआ है कि जो भी मैसेज सी एस, अगर कोई भी मेंबर एक सी एस का सेंड करता है सी एस की तरफ मैसेज, वो जस्ट सी एस के जो मेंबर हैं उनकी तरफ ही जाए, ये ना हो कि वो बायो या एस सी या सिविल डिपार्टमेंट की तरफ जाए। ओके, तो सिंपल ये एक सिनेरियो है। ओके, तो ये मुझे उम्मीद है कि आपको थोड़ा समझ आया होगा। ओके, तो आपने इस तरह देखना है। अब जैसे कि मैं अगर कोई भी मैसेज है वो सिर्फ सी एस की तरफ ही जाए। अब आप देख सकते हैं कि अगर एक मैसेज है वो सब की तरफ चला जा सकता है, वो एस सी डिपार्टमेंट की तरफ भी जा सकता है, वो सिविल डिपार्टमेंट की तरफ जा सकता है अगर वो ब्रॉडकास्ट है, क्योंकि हमारा मैसेज ब्रॉडकास्ट ही होता है ज़्यादातर। ओके, तो अब मैंने क्या करना है, मैंने किसी की तरफ भी मैसेज सेंड नहीं करना। ओके, ना मैंने एस सी इसकी तरफ सेंड करना है और ना ही मैंने सिविल की तरफ सेंड करना है और ना ही मैंने बायो डिपार्टमेंट की तरफ इसका मैसेज सेंड करना है। ओके, तो जस्ट सी एस डिपार्टमेंट अपने ग्रुप में ही मैसेज सेंड हो। तो इसकी रिक्वायरमेंट को मेंटेन करने के लिए हम जो यूज़ करना है वो कॉन्फ़िगरेशन ऑफ वर्चुअल लैन को यूज़ करना है, जिसको हम फर्दर क्या करेंगे, डीपली अंडरस्टैंड करेंगे। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको एक बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि सपोज आपको पता है कि यहाँ पर एक क्या होता है, एक राउटर होता है। अब राउटर से, अब राउटर के आगे यहाँ पर आप एक और फर्दर राउटर होता है, ठीक है। तो ये तो अलग सिनेरियो है, आपने इसको नहीं देखना। ओके, अब यहाँ पर इस राउटर से आगे जो हम स्विचेस को यूज़ करते हैं, यहाँ पर हम जो स्विचेस को यूज़ करते हैं। ओके, तो अब स्विचेस से डाउनवर्ड जितना भी हमने जो भी पीसी, जैसे पीसी वन है यहाँ पे, इसी तरह PC two and then PC three up to PC hundred या टू हंड्रेड। ओके, अब इन दोनों के दरमियान अब ये वाला जो पूरा सिनेरियो है, ये वाला, अब ये सपोज मैंने आपको एक एग्जांपल के तौर पर बताया था कि ये एक यूनिवर्सिटी का सिनेरियो हो सकता है जिसमें एक ये नेटवर्क है। ओके, अब इसमें डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हो सकते हैं। क्या पता ये हमारे पास टेन जो है पीसी वो सी एस डिपार्टमेंट से लिंक हो, टेन हमारे पास हो एस सी के डिपार्टमेंट से, टेन हो सिविल या टेन हो बायो। अब हमने इस तरह इसमें क्या करना है कि हमने इनको सेपरेट करना है। बेसिकली जो हमारे पास ये होता है, ये जो वर्चुअल हम नेटवर्क जो अप्लाई करते हैं, ये हमारे पास ब्रॉडकास्ट होता है, जबकि इसको हमने प्राइवेट करना होता है कि एक ग्रुप का मैसेज दूसरे ग्रुप की तरफ ना जाए, इस तरह दूसरे ग्रुप का मैसेज तीसरे की तरफ ना आए। बेसिकली हम इसको फिजिकल तो इम्प्लीमेंट नहीं करते, जस्ट ये लॉजिकल इम्प्लीमेंट होता है। तो हम बगैर टाइम ज़ाया किए हुए हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो हम लेट्स स्टार्ट. ओके, तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर दो स्विचेस लेके आते हैं। ओके, जस्ट टू स्विचेस। तो मैं यहाँ पर एक स्विच, दो स्विचेस को लेके आता हूँ, पीटी स्विचेस के ना, यहाँ पर स्विच वन, ओके, एंड इसी तरह मैं यहाँ पर एक स्विच टू लेके आता हूँ। ओके, तो इन दोनों को मैं क्या करता हूँ, आपस में कनेक्ट करता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, कनेक्ट करता हूँ। तो ये हो गए कनेक्ट। अब इसमें सिंपल आपने देखना है कि इस नेटवर्क में हमारे पास राउटर इन्वॉल्व नहीं होते। जब हम वर्चुअल की बात करते हैं तो वर्चुअल कॉन्सेप्ट में हमारे पास राउटर इन्वॉल्व नहीं होते, क्योंकि वर्चुअल का हम वर्चुअल जो हम कॉन्फ़िगरेशन है वो राउटर पे अप्लाई नहीं करते, वो हम switches पे अप्लाई करते हैं। तो ये आपको लाजमी याद रखना है। ओके, तो इसी तरह मैं अगर यहाँ पे पीसीस की बात करूँ तो P C one and then similarly P C two. Okay, अब मैं इस तरह यहाँ पर भी इसको P C two and then last one is P C three. Okay, तो अब आपने सिंपल इनके साथ कनेक्टिविटी एस्टेब्लिश करनी है। तो कनेक्टिविटी आपने किस तरह करना है कि यहाँ पर फास्ट नेट ज़ीरो के साथ इसको कनेक्ट कर देना है and done. Okay, and similarly आपने इसको कनेक्ट कर देना है स्विच ज़ीरो के साथ। ओके, तो अब आप क्या करते हैं कि यहाँ पर इसको कनेक्ट करते हैं स्विच वन के साथ। ओके, तो इसी तरह आपने एक और कनेक्ट कर दिया पी सी थ्री को। ओके, तो यहाँ पर आपने कनेक्ट कर दिया स्विच वन के साथ। सबसे पहले आप क्या करते हैं कि सबसे पहले आप इसको देते हैं वो आईपी एड्रेस देते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर आईपी एड्रेस देते हैं, जैसे कि सिंपल फर्स्ट टाइम हम यहाँ पर आईपी एड्रेस देते हैं एंड then further हम इस पे वर्चुअल अप्लाई करते हैं। Okay, one nine two dot one six eight dot और यहाँ पे one dot, okay one dot one से स्टार्ट करता हूँ। ओके, तो इसमें गेटवे अभी तक नहीं है तो हम इसको यूज़ नहीं करेंगे गेटवे को। One dot one and then similarly P C one पे आया और P C one and configuration और फास्ट इथरनेट और one nine two dot one six eight dot one dot two. Okay, तो ये आप देख सकते हैं, मैं इसको कंट्रोल ए सी करता हूँ कि टाइम को सेव करने के लिए। ओके, जो मैंने ये कर दिया and then P C two configuration mode and fast ethernet zero. Okay, control V and then हमने क्या यूज़ करना है, ओके कंट्रोल we किया और यहाँ पे मुझे चेंजिंग करनी पड़ेगी आईपी एड्रेस में एंड then okay कर दिया। एंड then last one क्या है हमारे पास, कॉन्फ़िगरेशन मोड एंड गेटवे। और गेटवे नहीं हमने चेक करना, हमने जस्ट कंट्रोल we and यहाँ पे फोर करना है और एग्जीक्यूट करना है। ओके, तो अब आप खुद समझें, अब आपने खुद समझना है कि यहाँ से मैं let's suppose यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि पी सी ज़ीरो और पी सी टू को मैं क्या करता हूँ कि पी सी ज़ीरो और पी सी टू को मैं एस सी डिपार्टमेंट से लिंक कर देता हूँ। मतलब कि आपने खुद सोचना है कि मैं यहाँ पर अब दो मेरे पास पी सी हैं, मैंने उन इन दोनों को किससे लिंक करना है, मैंने इन दोनों को लिंक करना है एस सी डिपार्टमेंट से। अब मैं यहाँ पर आ, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि आ, ओके, तो मैं यहाँ पर इसको कोशिश करता हूँ कि आप यहाँ पर समझ सकें। ओके, तो मैं इसको ओके ये कलर देता हूँ एंड uh, सबसे पहले जो ये वाला पीसी है, ओके ये वाला PC and then PC two, तो ये दो जो पीसी हैं ये एससी डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं। ओके, तो ये दो पीसी एससी डिपार्टमेंट से एंड जो नेक्स्ट वाले हैं वो हमने क्या करने हैं, वो सीएस डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं। ये वाले दो वन और इसी तरह सिमिलर वे में ये जो पी सी थ्री है ये किससे बिलोंग करते हैं, अ, ये एस सी डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं। ओके, तो मैं क्या करता हूँ कि मैं इसको यहाँ पर लाता हूँ एंड then इसको ओके, तो यहाँ पर ये सेपरेट हो गया। ओके, तो अब आपने, अ, मैं इसमें सिंपल लिख देता हूँ कि ये है एस सी एंड then ये है सी एस एंड ये है एस सी डिपार्टमेंट एंड ये है सी एस डिपार्टमेंट। ओके, तो ये तो सिंपल मैंने अब इसका मैंने ये लिखा हुआ क्यों है कि ये एस सी है। अब इसका क्या मतलब है कि मैंने एक ही नेटवर्क में डिफरेंट कंप्यूटर को बोल दिया कि ये जो एस सी का मैसेज है ये सिर्फ एस ई की तरफ जाए, ना कि एस सी का मैसेज सी एस वाले की तरफ जाए। इसी तरह कोई भी सी एस वाला मैसेज है वो सिर्फ सी एस की तरफ आए, ना कि वो एस ई की तरफ जाए। ओके, अब अगर मैं सिंपल, अब बगैर अगर मैं वर्चुअल जो हम यूज़ करते हैं कॉन्फ़िगरेशन उसको बगैर यूज़ किए हुए अगर मैं अब देखूँगा ये मैसेज सब की तरफ जाएगा। ओके, तो आप, अ, यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मैसेज या मैं पिंग यहाँ पे करूँ, अगर मैं पी सी ज़ीरो डेस्कटॉप पर जाके यहाँ पे पिंग करूँ तो ये सब की तरफ पिंग करेगा। ओके, तो P I N G ping. अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ अगर ये पी सी वन है जो सी एस डिपार्टमेंट का जो पी सी वन है, अगर मैं यहाँ पे इसकी, अ, I P address देता, देता हूँ one nine two one six eight okay one dot two, तो ये आप देख सकते हैं कि ये पिंग कर रहा है, जबकि हमने इसको रोकना है, हमने ये वाला मैसेज सी एस की तरफ ना जाए, किसकी तरफ जाए, एस सी की तरफ जाए। जब हम ब्रॉड ब्रॉडकास्टिंग करेंगे तो उस वक्त हमने क्या करना है कि हमने जस्ट सी एस सी का जो बी पी सी है वो सिर्फ एस ई की तरफ ही जाए, तो इसको हमने इस तरह एग्जीक्यूट करना है। ओके, तो इसी तरह मैं अगर, अ, पी सी, मैं अगर बात करूं पी सी थ्री की तरफ, जो वो भी सी एस का है, उसकी तरफ भी ना जाए। देखें अब क्योंकि उसकी तरफ भी जा रहा है, हमने इसको बेसिक रोकना है, तो इसको रोकने के लिए हम जो कॉन्फ़िगरेशन करेंगे वो बेसिक हमारा ऑब्जेक्टिव है आज इस वीडियो का। ओके, तो सबसे पहले हमें, अ, द-, पता होना चाहिए कि हमने किस तरह इस्तेमाल करना है और किस तरह एग्जीक्यूट करना है। ओके, तो सबसे पहले अगर आप यहाँ पे स्विचेस पे आएँ, अब स्विचेस पे अगर आप कॉन्फ़िगरेशन पे आते हैं, ओके सिंपल आप जैसे ही, अ, यहाँ पर अगर आप मैं बात करूँ, अ, जैसे ही कॉन्फ़िगरेशन पे आए, अब आपने पोर्ट देखनी है। ओके, तो पोर्ट आपको यहाँ पर पोर्ट नज़र आनी चाहिए, तो मैं सिंपल यहाँ पे ऑप्शन पे जाऊँगा, प्रेफरेंस, एंड यहाँ पर आपने पोर्ट नंबर देखें आपको शो हो जाएगा। अब आपके पास पोर्ट नंबर शो हो जाएगा। अगर आपको पोर्ट शो नहीं होता तो यहाँ से आप विजिबल कर सकते हैं। ओके, तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं कि ये आपको पोर्ट, अ, अलग करके नज़र आएगा। ओके, तो, तो आप यहाँ से अभी देख सकते हैं। ओके, तो ये तो सिंपल आपको दिखा रहा है। इसी तरह, अ, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। ओके, तो ये सिंपल था। अब सिंपल आपने स्विच सपोज ज़ीरो पे क्लिक किया, अब स्विच जैसे ही आपने ज़ीरो पे क्लिक किया तो यहाँ पर आपने फास्ट इथरनेट ज़ीरो ओवर वन अगर आप देखें तो ये जो लिंक है, ये लिंक है स्विच टू स्विच। ओके, तो ये किसके दरमियान लिंक है, ये स्विच टू स्विच लिंक है। तो आपने यहाँ पर दो आपके पास पोर्ट होती हैं, एक trunk टाइप पोर्ट होती है और एक सिंपल जो हम होस्ट की बात करते हैं वो एसेस टाइप होती है।
ओके, मैं दोबारा से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो हम स्विच जो हम कनेक्ट करते हैं, जैसे कि अगर स्विच के साथ कुछ जितने भी पीसी कनेक्टेड हैं या एंड डिवाइसेस पीसी अगर मैं बात करूँ, वो जो हम यूज़ करते हैं उसके साथ हम access port को यूज़ करते हैं, ठीक है। जबकि अगर एक पीसी दूसरे की, सॉरी, एक अगर स्विच किसी दूसरे स्विच के साथ कनेक्टेड है, जैसे कि स्विच ज़ीरो और स्विच वन कनेक्टेड है, उसके लिए जो हम पोर्ट यूज़ करते हैं वो हम trunk पोर्ट यूज़ करते हैं। ओके, तो सबसे पहले आप अगर एक पीसी पे जाएँ, यहाँ पर पीसी पे आप गए और सॉरी स्विच पे आप गए, तो अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि यहाँ पर जो VLAN है, जो virtual VLAN है, वो हमें क्या शो करवा रहा है। तो यहाँ पे आप सिंपल क्या लिखेंगे, शो VLAN, इसमें जितने भी वर्चुअल हमारे पास शो हो जाएंगे। अब यहाँ मैं इसको मैक्सिमाइज़ करता हूँ। ओके, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है वो सिर्फ वर्चुअल आप देख सकते हैं, उसमें कितने हमारे पास ये ports अवेलेबल हैं, एक zero one, one one, two one, three one, four one, five one. इसका क्या मतलब है कि आप इस वर्चुअल में जो भी पोर्ट इसके साथ अटैच है आप उस पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। ओके, ये बाय डिफ़ॉल्ट वन होता है। तो हमने बाय डिफ़ॉल्ट नहीं करना, हमने जो सिलेक्टिव हमने जो डिपार्टमेंट लिए थे हमने वो करना है कि अब जैसे कि देखें यहाँ पे नेम इसने डिफ़ॉल्ट दिया हुआ है, इस तरह हमारे पास नेम एस सी आएगा और एस सी से हमारे पास जितने भी लिंक होंगे वो हम क्या कर सकते हैं कि हम एक स्पेसिफिक कह देंगे। अब जैसे कि ये डिफ़ॉल्ट है, अब डिफ़ॉल्ट में ये स्पेसिफिक हो जाएगा कि F E zero one two one. अब ये नेक्स्ट स्विच में अगर इस तरह का कहीं भी डिफ़ॉल्ट होता है तो वो इस तरह का अगर कहीं भी उसे डिफ़ॉल्ट अगर नया मिल जाता है वो उन सब की तरफ ये वाला मैसेज सेंड कर देगा। अब मज़ीद अंडरस्टैंडिंग के लिए हम क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। जैसे कि मैंने सिंपल स्विच किया एंड then मैं सिंपल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आया और कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आने के बाद आपने आ, सिंपल आ, क्या करना है कि यहाँ पे सी एल आई मोड में आए और सी एल आई मोड पे जब आए आप, सबसे पहले आपने क्या करना है, एक नेम बनाना है। ओके, तो स्विच तो स्विच आपने नेम कैसे बनाना है, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ we, okay, और वी लैन, वी लैन मैंने क्या लिखा, वी लैन टेन लिखा। जैसे कि वी लैन आपने टेन, जैसे कि मैं कुछ भी, ये आपके पास it's number होता है, मतलब कि ये आपने नंबर होता है जो आपने इस पे जो नंबर देना होता है सेपरेट करने के लिए, जैसे नंबर देना होता है तो एक आईडी के तौर पर हम यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो ये हुआ। ओके, तो ये प्रॉब्लम क्यों दे रहा है, स्विच वी लैन, सॉरी इसको कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आपने देना है, ये आपने भी याद रखना है। Okay, configuration C O N F T, अब आपने क्या लिखना है, वी लैन लिखना है। ओके, जब आप वी लैन लिख चुकेंगे तो यहाँ पर मैं इसको मैक्सिमाइज़ कर देता हूँ। ओके, तो आप यहाँ पर जब वी लैन यहाँ पे आपने जब लिखा तो इसके आगे आप टेन लिखते हैं। ओके, टेन, सॉरी ये वी लैन आपने लिखना है, जबकि यहाँ पे सिंटैक्स मिस्टेक। ओके, अब आपने इसके नीचे क्या करना है, यहाँ पे इसको नेम देना है। ओके, तो यहाँ पर आपने इसको क्या करना है, नेम देना है। तो नेम आप इसको कैसे देंगे, सिंपल आपने यहाँ पे N E M E name लिखना है और सबसे पहले आपने यहाँ पर एस सी लिखना है। ओके, एस ई, जैसे कि मैंने एस सी मतलब कि ये एक डिपार्टमेंट में बना रहा हूँ। ओके, तो मैं एक ग्रुप बना रहा हूँ और सिंपल मैंने इंटर कर देना है। आपने इंटर किया, ओके, तो आप अब क्या कर सकते हैं, अब इसी तरह आप एक और बनाते हैं, जैसे कि मैं वी लैन बनाया, वी लैन, और यहाँ मैं लिखता हूँ ट्वेंटी। ओके, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ट्वेंटी लिखता हूँ एंड then इंटर किया और यहाँ पे मैं जो इसको नेम दूंगा वो क्या दूंगा, आपने जो वी लैन को जो नाम देना है वो सी एस का देना है। सिंपल आपने सी एस का जो डिपार्टमेंट बना रहे हैं आपने वो देना है एंड then आपने इंटर कर देना है। ओके, तो अब आप अगर तो एग्जिस्ट करें, exist and then again exist करें, तो एग्जिस्ट करने के बाद यहाँ पर अगर आप शो करते हैं, शो वी लैन, ओके, जब आपने शो वी लैन किया तो आप अभी यहाँ पर देखेंगे कि ये इस तरह की दो हमारे पास क्या बन गई हैं, दो हमारे पास ग्रुप बन गए। ओके, लेकिन इस ग्रुप में अभी तक कोई भी पोर्ट हम हमने अटैच नहीं की। ओके, तो ये आप अभी देख सकते हैं कि अभी तक हमने कोई भी ऐसी पोर्ट अटैच नहीं की, तो आपने ये लाजमी कंसीडर करना है। तो ओके, तो अब आपने क्या करना है, अब आपने दोबारा से कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाना है। कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले आपने क्या करना है कि यहाँ पर एस ई के साथ कौन सी पोर्ट है, F A one over one. Okay, तो आपने सिंपल यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पर आपने असेस मोड है और आपने जो वी लैन जो आपने अटैच करनी है, अगर आप यहाँ पर अगर आप दे सकें तो जो आपने वी लैन अटैच करनी है वो क्या करनी है, यहाँ से ट्वेंटी करनी है। ओके, तो यहाँ पे आप अगर आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं तो सही है, अदरवाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप एडिट करें तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दे रहा है कि आपने ये जो वी लैन है ये आपने किसके साथ अटैच करनी है, क्या एस सी के साथ या सी एस के साथ। तो हमारे पास जो पोर्ट वन ओवर वन थी, ये जो आपको अभी नज़र आ रही है, ये किसके साथ अटैच है, ये एस सी के साथ हमने अटैच करनी थी। तो यहाँ पर आप सिंपल इस पर क्लिक करें एंड एस सी पे अटैच हो जाएगी। ओके, तो आपको इतनी मतलब इजीली आप कर सकते हैं। ओके, तो ये तो सिंपल हो गया, ये किसने अटैच कर दिया कि ये जो कंप्यूटर है ये लिंक किससे हो गया, ये एस सी के ग्रुप से हो गया। तो ये आप सिंपल देख सकते हैं। इसी तरह जो हमने टू ओवर वन था, ethernet two over one, simple आपने क्या करना है, क्योंकि ये सी एस के साथ लिंक था तो आपने यहाँ पर गए और सिंपल आपने इसको सी एस के साथ लिंक कर दिया। तो आप अभी ये भी देख सकते हैं। ओके, तो आपने जो लास्ट वन जो क्या काम करना है, जो फास्ट ईथरनेट ज़ीरो ओवर वन था उसको आपने क्या करना है कि आपने मोड trunk कर देना है। इसको जो स्विच है वो मोड एसेस की जगह आपने क्या कर देना है, trunk कर देना है। ओके, और सिंपल आपने यहाँ से इसको क्या कर देना है, trunk, और F A zero over one को आपने trunk कर दिया।
ओके, तो अब आपने सिंपल इसको अगर मैं अब सी एल आई मोड पे आऊँ, सी एल आई मोड पे आने के बाद अगर मैं अब शो करूँ, ठीक है, एग्जिस्ट। ओके, तो जैसे ही मैंने एग्जिस्ट किया एंड then again exist किया, ओके, यहाँ पर अब मैं शो क्या करता हूँ, शो वी लैन, तो आपको ये दिखाएगा। ओके, तो ये आप देख सकते हैं कि जो एस ई है, एस ई के साथ वन ओवर वन और सी एस के साथ टू ओवर वन की जो फास्ट ईथरनेट है ये अटैच है। ओके, तो ये आप अभी देख सकते हैं। तो I hope कि आपको आ, समझ लग गया होगा कि हम किस तरह हम आ, करते हैं, आ, किस तरह हम एक ग्रुप बनाते हैं। अब जैसे कि एक ग्रुप में मैंने ये वाला पीसी और दूसरे ग्रुप में ये वाला पीसी अटैच कर दिया। इसी तरह मैं ओपोजिट साइड की तरफ जाऊंगा, एक स्विच के ओपोजिट साइड की तरफ। इस, इसी तरह मैं ओपोजिट साइड की तरफ यहाँ पे गया और यहाँ पर मैं कॉन्फ़िगरेशन पे आया। ओके, तो कॉन्फ़िग कॉन्फ़िगरेशन पे जैसे ही मैं यहाँ पर आया, अगर, अगर आपको चेक करना है कि वाकई ही क्या ये पी सी ज़ीरो अब पी सी वन की तरफ मैसेज सेंड करेगा, तो उसके लिए आप दोबारा से यहाँ पर आएँ और यहाँ पर आने के बाद अब पिंग करें आप कौन सा हमारे पास ये आईडी थी पी सी वन की, हमारे पास टू थी, वन डॉट टू। तो आप अब देख सकते हैं कि I hope ये अभी नहीं करना चाहिए इसे, तो ये नहीं कर रहा पिंग। क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि ये सिर्फ एस सी से एस ई की तरफ ही करेगा, ना कि सी एस की तरफ करेगा। क्योंकि मैंने इस वाली पोर्ट को मैंने बता दिया कि ये जो पोर्ट है ये लिंक है किससे, जो एफ ए टू और वन है ये हमारे पास वी लैन है सी एस का, ना कि एस ई का। ओके, तो इसी तरह आपने सिंपल वे में स्विच वन की तरफ जाना है, कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाना है और कॉन्फ़िगरेशन मोड पे सबसे पहले आप ज़ीरो ओवर वन पे आए और यहाँ पे आपने trunk किया एंड trunk सिंपल आपने यहाँ पे trunk किया और वी लैन, ओके वी लैन इसको बाय डिफ़ॉल्ट ही रहने दें। ओके, तो वी लैन इसको बाय डिफ़ॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट ही ओके फाइन है इसके साथ। ओके, एंड इसी तरह अगर आप यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन पे वन ओवर वन पे आए तो वन ओवर वन किसके साथ अटैच था? वन ओवर वन जो हमारे पास अटैच है वो है एस सी के साथ अटैच है। तो यहाँ पे आप सिंपल, लेकिन आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे क्रिएट करना है। तो हमने क्रिएट तो किया नहीं, तो इसके लिए सिंपल आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने आना है and then simple exist configuration mode पे आना है। कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आए और यहाँ पे वी लैन, ओके सबसे पहले वी लैन टेन आपने बनाया और नेम इसको जो भी आपने स्विच वन में दिया था वहीं आपको देंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे एस सी से दे रहा हूँ। ओके, तो एस सी दोनों का नेम सेम होना चाहिए, ये भी आपने देखना है, दोनों की आईडी भी सेम होनी चाहिए। इसी तरह आ, मैंने क्या करना है कि एक दफ़ा एग्जिस्ट एंड आपने एग्जिस्ट किया, ओके एंड then दोबारा से आपने वी लैन दिया, वी लैन और यहाँ पे ट्वेंटी लिखा और ट्वेंटी लिखने के बाद आपने यहाँ पर जो नेम देना है वो क्या देना है, सी एस का। तो ये आप देख सकते हैं। अब आपने सिंपल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाना है और कॉन्फ़िगरेशन मोड पे सबसे पहले ज़ीरो ओवर वन, तो ज़ीरो ओवर वन पे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि डिफ़ॉल्ट सी एस, इसको डिफ़ॉल्ट ही रहने दें। एंड यहाँ पर आपने वन ओवर वन पे आना है एंड वन ओवर वन पे आपने आकर ये वन ओवर वन सिंपल आप देख सकते हैं कि वन ओवर वन की पोर्ट किसके साथ अटैच है, ये एस सी के साथ अटैच है। वन ओवर वन की पोर्ट एस ई के साथ अटैच है, तो आपने वही डिपार्टमेंट यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर गया और यहाँ पर एस सी का सिलेक्ट कर लिया, ओके एंड डन कर दिया। एंड then अब मैंने इस तरह टू और वन, टू और वन सिंपल आपको कोई I think so पूछने की ज़रूरत नहीं है कि सिंपल किसके साथ आपने ये अटैच करना है। ये सी एस डिपार्टमेंट जो हमने I D number twenty दी थी इसके साथ अटैच कर दिया एंड डन कर दिया। अब अगर आप ये ट्राई करें कि इसको मैं अगर अब एस सी से किसकी तरफ, एस सी की तरफ दोबारा से सेंड करने की कोशिश करूँ मैसेज, तो क्या ये मैसेज जाएगा करेक्टली? I hope कि जाना चाहिए। तो यहाँ पर हम टू की जगह थ्री हम यूज़ करेंगे, ओके। तो यहाँ पर टू की जगह थ्री, तो ये आप देख सकते हैं कि ये थ्री की तरफ मैसेज सेंड कर रहा है। इसका क्या मतलब है कि एस सी वाला एस सी की तरफ सेंड कर रहा है। अगर मैं यहाँ से थ्री से फोर कर दूँ आईपी एड्रेस के, मतलब कि जो पी सी थ्री है हमारे पास, जो सी एस डिपार्टमेंट का जो पी सी है, ये लास्ट वन जिसका हमने I P address one nine two one six eight one dot four दिया था, अगर तो मैं उसको देखूँ तो वो उसको पिंग नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि वो उस डिपार्टमेंट में है ही नहीं। जो डिपार्टमेंट इससे लिंक होगा उसी को ही ये सेंड करेगा, ओके। अब इसी के मैं अगर अपोजिट देखूँ, अब मैं पी सी थ्री वाला, अगर मैं पी सी अब इस वाले में पोर्शन को सेंड करता हूँ, एक दफ़ा एस सी को, एक दफ़ा सी एस को, फिर हम देखते हैं कि क्या ये वाकई ही प्रॉपरली सेंड कर रहा है। तो सबसे पहले मैं पिंग करता हूँ ये जो एस सी की जो भी I D है, ओके, इसकी I D है वन नाइन टू वन, जो I P address है one nine two one six eight dot one dot one. तो ये देखें ये एड्रेस सेंड नहीं करेगा, कोई भी मैसेज या कंफर्म नहीं करेगा। पिंग मतलब मैसेज कंफर्म नहीं करेगा कि हमारे पास मैसेज सेंड हो सकता है या नहीं। तो इसी तरह मैं अगर पी सी थ्री आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैसेज को रिक्वेस्ट आउट टाइम कह रहे हैं कि आप ये मैसेज नहीं कर सकते, ये प्राइवेसी का मैटर है कि आप एक ग्रुप का दूसरे ग्रुप में मैसेज सेंड नहीं कर सकते, ये एक ग्रुप का एक ग्रुप में ही मैसेज सेंड होगा, ओके। तो ये आप इस तरह सेपरेट, अब मैं अगर करता हूँ वन डॉट टू तो अब ये करेक्ट मैसेज सेंड होना चाहिए। क्यों ये मैसेज सेंड हो रहा है? ये देखिए कंफर्म करवा रहा है कि आपका टाइम इतना कंफर्म रिसीव मैसेज हो गया, सेंड मैसेज हो गया, क्योंकि ये इस डिपार्टमेंट से रिलेट कर रहा है। तो ये आ, मुझे उम्मीद है कि आपको सिंपल पता लग गया होगा कि किस तरह हम आ, अगर एक ही नेटवर्क में अगर हम कुछ पीसी को सेपरेट करना चाहते हैं कि वो वाला मैसेज दूसरे की तरफ ना जा सके, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि उसके लिए जो हम यूज़ कर, अब मैं अगर मैं यहाँ से इस पीसी की तरफ अगर मैं इसकी तरफ सेंड करने की कोशिश करूँ तो ये सेंड नहीं होना चाहिए। अगर मैं रियल सिमुलेशन मोड पे आऊँ यहाँ पर, तो अगर मैं यहाँ से मैसेज को सेंड करने की कोशिश करूं तो मुझे उम्मीद है कि ये इसकी तरफ सेंड नहीं करेगा, ये मैसेज इसकी तरफ, इसकी तरफ एस सी की तरफ तो जाएगा, लेकिन ये किसकी तरफ नहीं जाएगा, दूसरे की तरफ नहीं जाएगा, जो दूसरे वाला होगा, जो डिपार्टमेंट होगा, ओके। तो ये आप सिंपल अभी देख सकते हैं। तो ये सिंपल आपको मैंने बताने की कोशिश की है कि हम किस तरह एक ही नेटवर्क में हम बना सकते हैं एक ही नेटवर्क में क्या बना सकते हैं, हम वर्चुअल मोड बना सकते हैं, वर्चुअल कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं, हम सेपरेट कर सकते हैं। जैसे कि अगर सपोज टेन टेन हमारे पास पीसी है और हमने क्या किया, एक यूनिवर्सिटी में टेन पीसी रखे और फाइव जो पीसी दिए वो एससी डिपार्टमेंट को दिए और फाइव दिए सीएस डिपार्टमेंट को। अब मैंने साथ इंस्ट्रक्शन ये भी दे दी कि ये जो फाइव पीसी हैं ये कोई भी अपना मैसेज सीएस वालों को सेंड नहीं कर सकते, इस तरह सीएस वाले एससी को सेंड नहीं कर सकते। तो ये मैंने जो बेसिक जो आ, मैंने जो आ, कुछ कॉन्फ़िगरेशन की, ये इस तरह की कुछ कॉन्फ़िगरेशन होती है। अगर किसी भी नेटवर्क या आप बात करें किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप इस तरह को सेटअप बनाना चाहते हैं, मुझे उम्मीद है कि आपको कुछ ना कुछ इससे बेनिफिट मिला होगा। I hope कि आपको कुछ बेसिक अंडरस्टैंडिंग इससे डेवलप हुई होगी। इंशाल्लाह we meet we meet next time and I hope कि मैं नेक्स्ट टाइम एक बेटर वीडियो के साथ आपके सामने पेश हूँ। सो गाइस कीप स्माइलिंग। अल्लाह।